कैसे हो आप सब दोस्तों? अरे दोस्तों, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि बड़े मियाँ छोटे मियाँ का जो ट्रेलर है उसके व्यूज़ के बारे में भी बात करेंगे। एक और एक वीडियो थोड़ी देर बाद आएगा, बस वो बहुत इम्पोर्टेंट है। ये भी एक्चुअली है, लेकिन यहाँ पे एनीवेज चलो अभी हम बात कर लेते हैं। नाइन आवर्स में कितने व्यूज़ आए तो देखो टू मिलियन व्यूज़ आए हैं। सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि पूजा एंटरटेनमेंट का जो यूट्यूब चैनल है वो 1.38 मिलियन सब्सक्राइबर वाला है। नाइन आवर्स में टू मिलियन व्यूज़ आए हैं बड़े मियाँ छोटे मियाँ के ऑफिशियल ट्रेलर को। इसके बारे में भी बात करेंगे ये अच्छे व्यूज़ है भी या नहीं, ओके। और दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि जो लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि भाई आ, इस ट्रेलर को हिट समझे या नहीं समझे, तो उसके भी बारे में चर्चा होगी। थोड़ा सा मैं आपके पूरे के पूरे जो डाउट्स है वो क्लियर कर दूंगा, जस्ट रिलैक्स। एंड मैं एज अ न्यूट्रल आपको ये बात कहूँगा, ये नहीं कि भाई किसी की साइड लूँगा, सिंपल सी बात है। देखो क्या है, सबसे पहली बात तो बड़े मियाँ छोटे मियाँ का जो एग्जैक्ट व्यूज़ है वो अभी रुके हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको ये बता दूँ कि जब ये ट्रेलर शुरू हुआ था, पहले आवर्स, पहला आवर अगर दूसरा आवर इसके स्लो व्यूज़ थे। सबसे पहली बात तो ये हुआ इसलिए कि यूट्यूब पे अगर कोई भी बड़ी फिल्म 11 बजे ट्रेलर रिलीज़ हो जाता है ना, तो तगड़े व्यूज़ आने के चांसेस होते हैं रैदर देन आफ्टरनून। सो ये सिंपल सी बात है। आज है वर्किंग डे। और तीसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि जब तीन आवर्स हो गए थे ना बड़े मियाँ छोटे मियाँ का ट्रेलर को, थ्री आवर्स के बाद लगभग ऐसा लगा कि व्यूज़ रुक गए हैं। एक्चुअली ऐसा हो गया कि कभी कभी आप देखते हो ना कि आ, जैसे फॉर एग्जांपल एसएससी का रिज़ल्ट होता है या फिर सीबीएसई वगैरह, साइट रुक जाती है क्योंकि बहुत से लोग उस पर टूट पड़ते हैं। वो हुआ है इसके साथ, ओके। तो it's like कि आपको कल ही पता चलेगा, अचानक वो बढ़ जाएंगे व्यूज़ तो ये लोग रोने लगेंगे, अरे भाई ये क्या फेक व्यूज़ है क्या? ऐसा नहीं है। बात ये है कि स्टक हो गया है, वो रुक गया है व्यूज़ उसका। तो वो जो है वो एग्जैक्टली हमें शायद यूट्यूब के एल्गोरिदम के अनुसार बात करूँ मैं, कभी कभी बारह आवर्स में ठीक होता है, कभी कभी ट्वेंटी फोर आवर्स में। तो आपको ये वेट करना पड़ेगा, स्पेशली जो कल पूजा एंटरटेनमेंट और अली अब्बास ज़फ़र टीम की तरफ से आएगा, देखने को मिलेगा कि YouTube, Twitter, okay, Instagram, Facebook पे टोटल कितने व्यूज़ आए ये कल पता चलेगा। अभी नाइन आवर्स में टू मिलियन है, पर वो जो है वो एग्जैक्ट नहीं है, वो स्टक हुए हैं अभी एट प्रेजेंट व्यूज़ रुके हुए हैं। तो ये सिंपल सा फंडा है, ये यूट्यूबर्स को पता रहता है, ये आपको बताएंगे नहीं ये चीज़, क्योंकि यूट्यूब में ऐसा होता है बहुत बार।
एनीवे सो अब बात करते हैं कि क्या, देखो रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा आया है। आ, बहुत से सितारों ने भी अच्छा खासा रिस्पॉन्स दिया है, बहुत से यूट्यूबर्स ने अच्छा ही रिस्पॉन्स दिया है, कुछ अगर दलाल छोड़ दो तो। तो भाई बात कहने का यही है कि इतना कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मूवी का टॉपिक तगड़ा लग रहा है और एआई टेक्नोलॉजी मैंने पहले भी बोला था, और ऐसी फिल्में भाई चलती है, सच चलती नहीं है, दौड़ती है, क्योंकि आजकल वो ज़माना है। मैं सिंपल सी बात बोलूँगा कि कोई भी एक्टर अगर एट प्रेजेंट नहीं अच्छा कर पा रहा है कुछ, इट्स बेटर कि एक्शन फिल्मों में जाए, बहुत तगड़ा आ जाएगा। अब आप कुछ लोग यहाँ पे बोल रहे थे भाई फिर विद्युत जामवाल की क्रैक मूवी का क्या हुआ, तो मैं आपको एक बात बता दूँ, विद्युत जामवाल की मूवी को सबसे बड़ा लॉस उस फिल्म का ये था, उन्होंने प्रमोशन नहीं किया भाई, और प्रमोशन जिस ढंग से किया ना वो जमा नहीं उनको। प्रमोशन जो रहता है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, और इसीलिए कोई भी एक्शन फिल्म का प्रमोशन ढंग से हो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे भोला फिल्म थी, आ, भले अब वो रीमेक थी, पर क्या था उसका प्रमोशन एक्स्ट्रा हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया। तीस दिन प्रमोशन किया था अजय देवगन ने, वो नहीं करना था, उसके लिए पाँच छः दिन सही सही थे। पर जब कोई बड़ी फिल्म आई है अब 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 भी ऐसा नहीं कि बहुत तगड़ा बहुत ही ज़्यादा ही ये कंटिन्यूली प्रमोशन कर रहे हैं, कुछ कुछ जगह पे किया इन लोगों ने और अच्छा खासा प्रमोशन किया, उतना ही ठीक है। हाँ अब ट्रेलर रिलीज़ हुआ है, अब मूवी को लगभग दस पंद्रह दिन है या द पंद्रह चौदह पंद्रह दिन जो है, उसमें ये लोग अगर अपना फुल जोर लगा देना मज़ा आ जाएगा। इन्होंने अच्छा किया है कि बहुत तगड़ा भी प्रमोशन नहीं किया है अभी तक। हाँ अब से करे कोई इशू नहीं है, अब से अगर ये कर देते हैं तो मज़ा आ जाएगा। और एक आर्टिकल के अनुसार एक तारीख से ही एडवांस बुकिंग का इनका प्लान है, शुरू हो सकता है। ओके, तो मेरे पास जो इतने भी अपडेट्स थे वो मुझे लगा मैं आपके साथ शेयर करूँ। व्यूज़ का वो टेंशन ना लो रे भाई, और व्यूज़ से कुछ नहीं होता है भाई, मैं सिंपल बात बोलता हूँ। पठान के ट्रेलर व्यूज़ और आज भी जाके शहज़ादा के ट्रेलर व्यूज़ देखो, शहज़ादे के ट्रेलर व्यूज़ बहुत ज़्यादा थे एज़ कम्पेयर टू पठान। वो चैनल पे भी रहता है, जैसे पठान का ट्रेलर आया था I think Y R F पे, और इसका आया था तुम्हारा टी सीरीज़ पे, शहज़ादा का। टी सीरीज़ आपको पता है सब्सक्राइबर्स वाला है तगड़ा, तो वो व्यूज़ पे मत जाओ भाई, जाके भीड़ करो, जब टिकट लाइन लगेगी तब ऑटोमेटिक मूवी ब्लॉकबस्टर जाएगी। तो अक्षय टाइगर के फैंस टूट पड़ो फिल्म पे जब आएगी फिल्म। एक तारीख से सुना एडवांस बुकिंग है। तो यार ये वीडियो ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लोगों को पता चलना चाहिए ये चीज़ें। Take care guys.